ये जगह जहां पर यह काम किया जा रहा था इजिप्ट में साउथ में थी और यहाँ बहुत ही ज्यादा गर्मी थी। कार्टर ने इस गर्मी का यूज गोंद को ढीला करने के लिए किया। उसने कुछ घंटों के लिए ममी को बाहर जलती हुई धूप में रख दिया, जिसकी वजह से ममी का टेम्परेचर 149 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच गया, लेकिन उसका कोई भी फायदा नहीं हुआ। वह गोंद जरा भी नहीं पिघली। कार्टर ने इसके बारे में रिपोर्ट किया और कहा, इससे पहले कि तूतनखामुन के अवशेषों को उठाना संभव होता, हमें उस सख्त पड़ चुके पदार्थ को उसके अंगों के नीचे से छैनी से छीलकर काटना पड़ा। कार्टर के कहने का मतलब था कि राजा की डेड बॉडी को निकालने से पहले उसने उस गोंद को छैनी और हथौड़े की हेल्प से छीलकर उसकी डेड बॉडी से अलग किया। उसके बाद ही उस डेड बॉडी को उस कॉफिन से बाहर निकालना पॉसिबल हो पाया। अपने बचाव के लिए कार्टर के पास कोई ऑप्शन नहीं था। अगर वह ममी को काटकर अलग नहीं करता तो चोर उन सुरक्षाकर्मियों यानी गार्ड्स को धोखा देते और सोना चुराने के लिए इसको अलग कर चुके होते। तूतनखामुन के टाइम में रॉयल पीपल अविश्वसनीय रूप से अमीर होते थे, यानी कि वे इतने अमीर होते थे जिस पर विश्वास करना मुश्किल है। वे लोग ये सोचते थे कि वह अपने धन को अपने साथ ले जा सकते थे। तूतनखामुन की मौत के बाद उसकी महान यात्रा के लिए उसको चमकती हुई चीजों से लादा गया था, जैसे गले का पट्टा यानी कॉलर, डिजाइनदार हार यानी नेकलेस, डिजाइनदार कड़े यानी ब्रेसलेट्स, अंगूठियां यानी रिंग्स, ताबीज यानी एमुलेट्स, पारंपरिक अंगोछा यानी एप्रन, सैंडल और उसकी उंगलियों के लिए मियान, और फिर मूर्ति के रूप में अंदर का ताबूत यानी इन कॉफन और मुखौटा यानी मास्क। और ये सारी चीजें शुद्ध सोने की होती थी। तूतनखामुन को उसके गहनों से अलग करने के लिए कार्टर और उसके आदमियों ने ममी के सिर को अलग कर दिया और उन लोगों को ममी के शरीर के हर मेन जॉइंट को काटकर अलग करना पड़ा। एक बार यह सारा काम खत्म करने के बाद उन लोगों ने ममी के अवशेषों यानी रिमेन्स को एक वुडन बॉक्स में सैंड की लेयर पर दोबारा से पैडिंग्स यानी गद्दियों के साथ जोड़ दिया, जिससे कि जो नुकसान हुआ था उसे ढका गया और यही वुडन बॉक्स उसका बेड बन गया जहां तूतनखामुन अब आराम करता है। आर्कियोलॉजी यानी पुरातत्व विज्ञान आने वाले टाइम में काफी बदल चुका है। अब वह टूम में पाए जाने वाले खजाने पर कम ध्यान देते हुए और सरप्राइज कर देने वाले लाइफ और डेथ के सीक्रेट्स के बारे में जानने पर ज्यादा फोकस करता है। आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट अब मेडिकल टेक्नोलॉजी के अलावा उससे भी कहीं ज्यादा एडवांस और स्पेशल इंस्ट्रूमेंट्स का यूज करता है। कार्टर की खोज के 40 से भी ज्यादा सालों के बाद 1968 में एनाटॉमी यानी शरीर विज्ञान के प्रोफेसर ने ममी का एक्सरे किया और उसने ऐसे चौंका देने वाले स्टेटमेंट्स दिए या कह सकते हैं कि ऐसे राज खोले जिसे सुनकर पूरी दुनिया हैरान रह गई। उन्होंने बताया कि वह गोंद जिसने ममी की चेस्ट को कवर्ड किया हुआ था, उसके नीचे ममी की छाती की हड्डी यानी ब्रेस्ट बोन और सामने की पसलियां यानी रिब्स गायब हैं।
आज के टाइम पर सीटी स्कैन से इस तरह की इमेजेस ली जा सकती है, जिनके द्वारा एक्सरेज एक दूसरे को काटती हुई एक साथ ब्रेड की स्लाइसेस की तरह डाली जाती हैं, ताकि उसकी हेल्प से थ्री डी बॉडी की शेप को बनाया जा सके। अब सोचने वाली बात यह थी कि एक्सरे से ज़्यादा सीटी स्कैन तूतनखामुन के बारे में और क्या क्या चीज़ें पता कर सकता था, और क्या यह उन दो सबसे बड़े सवालों का जवाब दे सकता था जो आज भी बने हुए हैं, और वे सवाल हैं कि तूतनखामुन कैसे मरा और उसकी मौत के समय वह कितने साल का था। तूतनखामुन की मौत एक बहुत बड़ी घटना थी, और अगर शाही अंदाज से देखा जाए तब भी यह एक बहुत बड़ी और रहस्यमय घटना थी। तूतनखामुन अपनी फैमिली का लास्ट मेंबर था और उसका दफनाया जाना एक डायनेस्टी की डेथ के बराबर था, क्योंकि उसकी मौत के बाद अब उस वंश का कोई भी व्यक्ति राजा नहीं बन सकता था। लेकिन उसकी डेथ की डिटेल्स और उसके बाद के रिजल्ट आज भी अनक्लियर हैं, यानी कि उसकी मौत कैसे हुई इसकी डिटेल अभी भी क्लियर नहीं है। अमेनहटेप थर्ड तूतनखामुन का फादर था या ग्रैंडफादर, ये बात सबूतों को पढ़ने के ऊपर निर्भर है, यानी कि सबूतों के हिसाब से अभी ठीक ठीक पता नहीं चल पाया है कि वह उसका फादर था या ग्रैंडफादर, लेकिन वह एक पावरफुल किंग था। उसने लगभग फोर डेकेड्स तक इजिप्ट पर रूल किया। उसका पीरियड गोल्डन पीरियड था। जिस समय वह रूल कर रहा था उस समय उसकी एटीएथ डायनेस्टी यानी अठारहवां साम्राज्य चल रहा था। उसका लड़का अमेनहटेप फोर्थ था, जिसने उसके बाद राज्य संभाला और पुराने इजिप्ट की हिस्ट्री में एक अजीब युग की शुरुआत की, जो कि कई सारे अजीब युगों में से एक था। हम इसे अजीब इसलिए कह रहे हैं क्योंकि नए राजा ने सूर्य देवता आटन की पूजा को बढ़ावा दिया। उन्होंने अपना नाम भी बदल लिया और बदलकर अखेनेटन रख लिया, जिसका मतलब था आटन का सेवक। इसके अलावा उन्होंने अपनी पुरानी रिलीजियस कैपिटल यानी धार्मिक राजधानी, जिसका नाम थीब्स था, उसे भी बदल दिया और एक नए शहर जिसका नाम अखेटाटन था उसे अपनी कैपिटल बना लिया, जिसे आज के समय में अमरना के नाम से जाना जाता है। यही नहीं, आगे चलकर उसने एक मुख्य देवता एमन पर हमला कर दिया और उसकी मूर्तियों को तोड़ते हुए उसके सारे मंदिरों को बंद करते हुए देश को हैरान कर दिया। रे जॉनसन, जो कि लक्सर में university of Chicago research centre के डायरेक्टर थे, उन्होंने कहा, यह एक बहुत ही भयंकर समय हुआ होगा। वह परिवार जिसने सदियों तक शासन किया अपने अंत की तरफ आ रहा था और अब अखेनेटन थोड़ा पागल हो गया था। अखेनेटन की मौत के बाद थोड़े टाइम के लिए एक नया किंग आया जिसका नाम था स्मेंटकरे, और वह राजा बिना अपनी पहचान बनाए ही चला गया।
उसके बाद एकदम जवान तूतनखामुन ने सिंहासन संभाला। यह वही राजा है जिसके बारे में आप इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं। यही इस चैप्टर का मेन कैरेक्टर है। आज पूरी दुनिया इसे टट या तुत के नाम से भी जानती है। इस राजा ने तुरंत अपना नाम बदलकर तूतनखामुन रख लिया, जिसका मतलब है अमन का जीवित प्रतिरूप, यानी लिविंग इमेज ऑफ एमन, और उसने पुराने तौर तरीकों को फिर से अपना लिया। उसने लगभग नाइन इयर्स तक इजिप्ट पर रूल किया और फिर अचानक मर गया। तूतनखामुन की प्रसिद्धि की परवाह किए बिना और उसके भाग्य के आकलन किए बिना भी तूतनखामन इजिप्ट की अनेक ममीज में से एक है, लेकिन वहां कितनी सारी ममीज और हैं कोई नहीं जानता। इजिप्ट का ममी प्रोजेक्ट 2003 के एंड में शुरू हुआ था। इस प्रोजेक्ट के दौरान अब तक 600 ममीज का पता चल चुका है और अब भी ममीज की काउंटिंग जारी है। इस प्रोजेक्ट का अगला पड़ाव है ममीज की स्कैनिंग उस पोर्टेबल मशीन से करना जिसे नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी और इस मशीन को बनाने वाली कंपनी जिसका नाम है सीमेंस के द्वारा दान में दिया गया था। कहने का मतलब है कि सीमेंस कंपनी द्वारा और नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी के द्वारा दान में दी गई इस पोर्टेबल स्कैनिंग मशीन के जरिए ममीज की स्कैनिंग इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत की जा रही है। किंग तूतनखामुन की ममी पहली ममी है जिसको लाइफ और डेथ दोनों में स्कैन किया गया है, जैसे कि वह राजा मौत से पहले और मौत के बाद भी अपने लोगों के आगे रॉयल अंदाज से जा रहा हो। इस पैराग्राफ का मतलब है कि राजा तूतनखामुन की ममी पहली ममी थी जिसका सीटी स्कैन किया गया था। सीटी स्कैन करने के बाद उसके जीवन और मौत दोनों से जुड़ी हुई कुछ सच्चाई सामने निकल कर आई, यानी कि उस मशीन ने जब राजा जीवित था तब की कुछ सच्चाई निकालकर हमारे सामने रखी और राजा के मरने के बाद की भी कुछ सच्चाई सीटी स्कैन के जरिए हम लोगों के सामने आई।
अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
एक सीटी मशीन ने ममी को सर से लेकर पैर तक स्कैन किया। उसने स्कैनिंग करते समय क्रॉस सेक्शन में 1700 डिजिटल एक्सरे इमेजेस खींची। तूतनखामुन के सिर का स्ट्रक्चर बड़ा ही पेचीदा था। उसके सिर के स्ट्रक्चर की 3D इमेजेस बनाने के लिए इसे 0.62 मिलीमीटर की स्लाइसेस में स्कैन किया गया। इसका जो रिजल्ट मिला, यानी कि इसकी जो तस्वीर बनी, उसमें हमें अद्भुत जानकारी प्राप्त होती है। तूतनखामुन की पूरी बॉडी का इसी तरह से रिकॉर्ड बनाया गया। रिकॉर्ड बनाकर रेडियोलॉजी, अपराध विज्ञान और शरीर रचना एक्सपर्ट्स यानी एनाटॉमी स्पेशलिस्ट्स ने उन रहस्यों का पता लगाना शुरू कर दिया जिसे सोने से जड़े हुए कब्र की पंखों वाली देवी ने इतने लंबे समय से बचा कर रखा हुआ था।
परीक्षण करने वाली रात को काम करने के लिए वे लोग तुत को उसकी कब्र से उसके बॉक्स में ले गए। डेड बॉडी को उठाकर ले जाने वाले लोगों की तरह वे एक ढलान और एक सीढ़ियों की कतार पर चल गए जो बाहर फैली हुई रेत में थी। उसके बाद वे लोग हाइड्रोलिक लिफ्ट की हेल्प से एक ट्रेलर में चढ़े जिसमें स्कैनर रखा हुआ था। ट्वेंटी मिनट्स बाद दो आदमी बाहर आए। वे लोग परेशान लग रहे थे। वे दोनों पास के ऑफिस की तरफ दौड़े और दो प्लास्टिक के पंखों यानी फैंस के साथ वापस लौटे। लाखों डॉलर का स्कैनर ठंडा करने वाले पंखों में रेत यानी सैंड के घुस जाने के कारण हार गया था। तभी अचानक एक गार्ड बोला, ये सब टूटनखमन के शाप की वजह से हुआ है। गार्ड डरा हुआ था, लेकिन वो मजाक कर रहा था। जो पंखे बदले गए थे उन्होंने अपना काम सही तरह से किया। उन लोगों ने ये चेक किया कि कहीं किसी तरह का कोई डाटा उनसे मिस तो नहीं हो गया है। जब उन्हें तसल्ली हो गई कि उनका काम ठीक तरीके से हो गया है तो उन लोगों ने यानी कि उस टीम के टेक्निकल एक्सपर्ट्स ने टूटनखमन की बॉडी को काम करने वाले लोगों यानी कि वर्कमैन को सौंप दिया और वे लोग उसे वापस उसके मकबरे यानी टूम में ले गए। ताबूत से निकाले जाने के बाद थ्री आवर्स से भी कम समय में उस राजा को दोबारा से वापस वहीं उसी जगह पर लिटा दिया गया और वह दोबारा शांति से उसी प्लेस पर आराम कर रहा था जहां इतने लंबे समय पहले पुजारियों ने उसको लिटाया था। एक टेक्निकल एक्सपर्ट ने वापस ट्रेलर में आकर टूटनखमन की हैरान कर देने वाली पिक्चर कंप्यूटर स्क्रीन पर खींची। बिखरे हुए कंप्यूटर स्क्रीन पर एक ग्रे कलर के सिर ने एक शेप ले ली थी और टेक्निकल एक्सपर्ट ने उसे हर डायरेक्शन में घुमाकर और इधर उधर पलट कर देखा। टूटनखमन की गर्दन, रीढ़ की हड्डी इतनी साफ दिखाई दे रही थी जितनी कि एक एनाटॉमी की क्लास में दिखाई देती है। उसकी कुछ दूसरी पिक्चर्स में उसके हाथों की हड्डियां और उसके सिर के मिडिल पार्ट को भी देखा जा सकता था, पर फिलहाल ज़ाही हवास के ऊपर से दबाव हट गया था। वह वापस अपनी कुर्सी पर बैठा और मुस्कुराया। वह काफी शांत दिख रहा था। उसे देखकर लग रहा था कि कुछ भी ऐसा गलत नहीं हुआ है जिसकी वजह से वह परेशान हो। उसने कहा, मैं पिछली रात को सोया नहीं था और ना ही अगली रात को। मैं काफी ज्यादा परेशान था, लेकिन अब मैं सोचता हूँ कि मैं आराम से जाऊंगा और जाकर सोऊंगा। लोहे की सीढ़ियों से जब हम लोग रेत में उतरे तब तक हवा रुक चुकी थी। इस मरे हुए लोगों की घाटी में सर्दियों की हवा खुद मौत की तरह ठंडी और शांत लेटी हुई थी। टूटनखमन के टूम के दरवाजे के ठीक ऊपर ओरियन, जो कि एक नक्षत्र यानी कि कॉन्स्टलेशन जिसे हम ग्रुप ऑफ स्टार्स भी कह सकते हैं, खड़ा हुआ था। पुराने इजिप्ट के लोग उसे सोल ऑफ ओसाइरस यानी ओसाइरस की आत्मा के रूप में जानते थे। ओरियन टूटनखमन को ऊपर से देख रहा था यानी उसकी देखभाल कर रहा था। इसी के साथ आपका ये चैप्टर यहीं फिनिश होता है।
तो डियर स्टूडेंट्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो please like and share this video to the other students and subscribe the channel. Thank you very much for watching the video. See you in the next video. Till then, goodbye.